Welcome students, आज हम चर्चा करेंगे unit एंड इट्स measurement का। ये part 1 होगा, इस तरह से बहुत सारे पार्ट्स मैं लाऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर में हम कवर करेंगे इंट्रोडक्शन टू unit का, यानी मात्रकों के परिचय के बारे में जानेंगे, the international system of unit के बारे में जानेंगे, मेजरमेंट ऑफ लेंथ के बारे में जानेंगे, मेजरमेंट ऑफ मास के बारे में पढ़ेंगे, मेजरमेंट ऑफ टाइम के बारे में पढ़ेंगे, accuracy, precision of instrument and errors in measurement के बारे में भी जानेंगे, सिग्निफिकेंट फिगर के बारे में भी जानेंगे, डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटी इसके बारे में भी स्टडी करेंगे इस चैप्टर में हम, dimensional formula and dimensional equation के बारे में भी स्टडी करेंगे, dimensional analysis and its application के बारे में भी जानेंगे। तो इतने सारे टॉपिक्स को इस, इस चैप्टर में हम कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। तो ये रहा unit का इंट्रोडक्शन। Unit होता क्या है? तो unit एक इंटरनेशनली एक्सेप्टेड रेफरेंस होता है जिसके मदद से हम किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को मेज़र करते हैं, यानी कि यह अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त संदर्भ मानक होता है जिसकी सहायता से किसी भौतिक राशि को क्या किया जाता है, मापा जाता है। जैसे मान लीजिए कि आपको चीनी खरीदना है एक किलो, तो आप जाएंगे दुकान में, कैसे बोलेंगे चीनी चाहिए एक के जी, पाँच के जी, तो के जी का जो यूज किए वो के जी क्या है, unit है, ठीक है। और इसके मदद से हम क्या करते हैं, फिजिकल क्वांटिटी यानी कि जो के चीनी था उसको हम क्या किए, मेज़र किए। तो क्या है unit? Unit एक अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त संदर्भ मानक होता है। अंतर्राष्ट्रीय इसलिए क्योंकि पूरे वर्ल्ड में एक्सेप्ट किया जाता है इसको, ठीक है, इसलिए इसको कहा जाता है इंटरनेशनली एक्सेप्टेड। और ये स्टैंडर्ड मेजर होता है, इसकी मदद से हम फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करते हैं, ठीक है। तो unit की बात कर लेते हैं, unit की संख्या ज़्यादा होगी या फिजिकल क्वांटिटी की संख्या ज़्यादा होगी? तो ऑफकोर्स फिजिकल क्वांटिटी की संख्या ज़्यादा होती है जबकि unit की संख्या कम होती है। कैसे कम होती है? तो आप देख सकते हैं लेंथ जो होता है, लेंथ उसका unit क्या होता है, मीटर। डेप्थ का भी मीटर ही होता है, हाइट का भी मीटर होता है। तो इस तरह से बहुत सारे फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं जिसका unit जो है सेम हो जाता है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं टाइप्स ऑफ unit की। तो टाइप्स, दो टाइप्स के unit होते हैं। एक होते हैं फंडामेंटल unit जिसको बेस unit भी कहते हैं, हिंदी में मूल मात्रक कहते हैं, और एक होता है डिराइव्ड unit. तो डिराइव्ड unit को हिंदी में कहते हैं व्युत्पन्न मात्रक। तो जो हमारा केजी हो गया, किलोग्राम, मीटर, एम्पियर, केल्विन, ये सब क्या हो गया, फंडामेंटल हो जाएगा। और डिराइव्ड unit क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकेंड, मीटर स्क्वायर, क्योंकि ये किससे बना है, डिराइव्ड unit फंडामेंटल unit का ही यूज करके बनाया जाता है, तो इसलिए इसको कहते हैं डिराइव्ड unit. अब सिस्टम ऑफ unit की बात करते हैं, यानी मात्रकों की प्रणाली। तो the set of fundamental unit and derived unit is called system of unit. यानी कि सिस्टम ऑफ unit में क्या आएगा, तो फंडामेंटल unit और डिराइव्ड unit दोनों को मिला देने पर क्या बनता है, सिस्टम ऑफ unit बनता है। यानी मूल मात्रकों और व्युत्पन्न मात्रकों के संपूर्ण समुच्चय को क्या कहते हैं, मात्रकों की प्रणाली कहते हैं।
अब हम बात कर लेते हैं si unit की, जिसका पूरा नाम होता है सिस्टम इंटरनेशनल, यानी कि हिंदी में कहते हैं मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली। तो आखिर ये si unit है क्या? तो ये ग्लोबली एक्सेप्टेड सिस्टम है मेजरमेंट का, यानी कि पूरे विश्व में इसे स्वीकार किया जाता है। जैसे यहाँ पे हम लोग चीनी खरीदेंगे के जी और वर्ल्ड में भी खरीदेंगे कि जिस दूसरे कंट्री में भी जाएँगे तो वहाँ भी चीनी कैसे मिलेगा, के जी के हिसाब से ही मिलेगा। तो ये क्या है, जो किलोग्राम है ये क्या है, si unit है, यानी कि ये क्या है, पूरे वर्ल्ड में इसको स्वीकार किया जाता है, पूरे वर्ल्ड में इसको माना जाता है। तो si unit के भी दो टाइप्स होते हैं, एक होता है फंडामेंटल unit या बेस unit और एक होता है डेराइव्ड unit. तो फंडामेंटल unit जो है टोटल सेवन है और डेराइव्ड unit तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन फंडामेंटल unit कितने हैं टोटल S I S I system में, तो सिर्फ और सिर्फ सेवन है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं रेडियन और स्टेरेडियन की, तो ये अब जो है ना डेराइव्ड unit अब माने जाते हैं। ये है एस आई बेस यूनिट्स जिसके हम बात कर रहे थे, टोटल सेवन बेस यूनिट्स है। तो एक पहला है लेंथ, जिसका unit होगा मीटर, इसको हम स्मॉल एम से डिनोट करेंगे। मास का किलोग्राम होगा, इसको हम केजी से डिनोट करेंगे। टाइम का होगा सेकेंड होगा, जिसे हम एस से डिनोट करेंगे। टेम्परेचर का केल्विन होगा, जिसे हम कैपिटल के से डिनोट करेंगे। इलेक्ट्रिक करंट का एम्पियर होगा unit, जिसे हम कैपिटल ए से डिनोट करेंगे। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को unit होता है मोल, और इसको मोल से ही डिनोट करते हैं। और ल्यूमिनस इंटेंसिटी का जो unit होता है उसे कैंडेला होता है, उसको हम सी डी से डिनोट करते हैं। तो ये थे आज का part 1, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उसमें हम आगे इसके डिस्कस करूँगा। बाय।